हर हर महादेव, जय माता दी दोस्तों, कैसी हैं आप सभी? माता रानी की कृपा से आप सभी मस्त होंगे, दुरुस्त होंगे और चुस्त होंगे। दर्शकों, आज मैं आपको पूज्य गुरुदेव द्वारा दो विशेष उपाय बताने वाली हूँ। पहला उपाय है धन प्राप्ति के लिए और दूसरा उपाय है मनवांछित इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए। दोनों ही उपायों को ध्यान पूर्वक सुनना है क्योंकि क्योंकि इस समय चैत्रीय नवरात्रि चल रहे हैं और शनिवार को चैत्रीय नवरात्रि का चौथा दिन है। इस दिन चतुर्थी व्रत भी रखा जाएगा, जो कि विनायक चतुर्थी का व्रत होगा। भगवान गणेश के लिए ये व्रत समर्पित होता है। ऐसे में गुरुजी द्वारा दो विशेष उपाय बताए गए हैं। इन उपायों को करना बिल्कुल न भूलें। पहला उपाय धन प्राप्ति के लिए है। अगर आपके घर में किसी तरह से धन की परेशानी चल रही है, घर में आए दिन पैसा रुकता ही नहीं है, आए दिन घर में कर्जा होता ही रहता है या महीने के अंत में आपको कर्जा लेना पड़ता है, तो इसके लिए ये विशेष उपाय आपको करना है। इसके लिए आपको क्या करना है कि इस उपाय को करने के लिए आपको नौ समी के पत्ते लेने हैं। ध्यानपूर्वक सुनिएगा, नौ समी के पत्ते लेने हैं और उन समी के पत्तों को लेकर आपको एक घी का दीपक लेना है और ये दीपक आपको गोल बाती का लेना है। इसके बाद आपको जाना है भगवान शिव के मंदिर, जहाँ पर शिवालय हो वहाँ पर आप जा सकते हैं, जहाँ भगवान शिव की शिवलिंग रखी हुई हो। ऐसे मंदिर में जाने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो आप नौ समी के पत्ते लेकर गए हैं उनमें से पांच समी के पत्ते आप भगवान गणेश का स्मरण करते हुए शिवलिंग पर जो जहाँ से पानी बहता है उस स्थान पर एक साइड में भगवान गणेश का स्थान होता है और दूसरी साइड में कार्तिकेय का स्थान होता है। जो राइट साइड होती है वहां पर भगवान गणेश का स्थान होता है और लेफ्ट साइड में भगवान कार्तिकेय का स्थान होता है। तो भगवान गणेश का स्थान जो है राइट साइड में, उस स्थान पर भगवान गणेश का स्मरण करते हुए इन नौ समी के पत्तों में से पांच समी के पत्ते आपको रख देने हैं। फिर उसके बाद तीन समी के पत्ते आपको भगवान शिव की शिवलिंग पर ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए समर्पित करने हैं और आपकी जो धन से जुड़ी समस्या है उसको बोलते हुए भगवान से प्रार्थना करनी है कि आपके घर में जो धन से जुड़ी समस्या है वो खत्म हो जाए। जो आपको महीने के अंत में कर्जा लेना पड़ता है, महीने का खर्चा अच्छे से नहीं चल पाता है, तो ऐसा आपके घर में ना हो। ऐसी प्रार्थना करते हुए तीन समी के पत्ते भगवान भोलेनाथ की शिवलिंग पर समर्पित कर देने हैं। पांच भगवान गणेश के स्थान पर और तीन भगवान भोलेनाथ के, यानी कुल मिलाकर आठ समी के पत्ते आपने समर्पित कर दिए। इसके बाद आपके पास बचता है एक समी का पत्ता और इस समी के पत्ते को जब आप भगवान शिव जी के मंदिर से बाहर निकलेंगे उस समय आपको अपने सीधे हाथ पर, यानी कि मंदिर से बाहर निकलते समय अपने सीधे हाथ की तरफ जो आपका सीधा हाथ होगा उस स्थान पर भगवान जैसे ही मंदिर से आप बाहर निकलेंगे तो आपको मंदिर के पास में ही, जैसे गेट के पास में आपको वो समी का पत्ता रख देना है और वहीं पर आपको वो घी का दीपक जला देना है। फिर आप सीधे अपने घर वापस आ जाएँगे। ये था पहला उपाय जो कि आपकी धन की कमी को दूर करेगा। और दूसरा उपाय ये है कि अगर आपके घर में कोई बच्चा बाहर पढ़ता है या कोई व्यापार बाहर करती है फिर कोई अन्य कार्य करने के लिए आपको बाहर जाना पड़ता है और आप चाहते हैं कि आपके घर से जो भी सदस्य किसी भी जरूरी कार्य के लिए बाहर जाए और उसमें आपको सफलता मिले, तो आपको क्या करना है कि चतुर्थी का दिन है, यानी कि भगवान गणेश जी का दिन है, ऐसे में आप ये उपाय करेंगे तो बहुत ही जल्द आपको लाभ मिलेगा।
या और।
जब आप भगवान गणेश का पूजन अर्चन कर लेंगे, शाम के समय जब चंद्रमा को अर्घ देंगे और उसके बाद आप भगवान गणेश का पूजन अर्चन करेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है कि एक कटोरी कोई सा भी अनाज, चाहे चावल के दाने हों, चाहे गेहूं के दाने हों, चाहे आप दाल भी ले सकते हैं, कोई सा भी अनाज आपको मिल जाता है, जौ या बाजरा, कोई भी अनाज आपको मिल जाता है, उस अनाज को एक कटोरी भरकर आप ले लेंगे और उसे आप भगवान गणेश के जहाँ पर आपने पूजा अर्चना की है वहाँ पर रख देंगे।
और।
थोड़ी देर पूजा अर्चना करेंगे और उसके बाद उस कटोरी अनाज को अपने किसी भी बर्तन में भरकर रख लेंगे, चाहे डिब्बे में भरकर रख लें या कहीं किसी लाल वस्त्र में बांधकर पोटली बनाकर धन रखने वाले स्थान पर रख दें या कहीं पर भी सुरक्षित रख लें। ऐसा नहीं है कि इसमें से आपको कुछ भी मतलब किसी कार्य के लिए अनाज लेना है, इसको एकदम सुरक्षित आपको रखना है। उसके बाद क्या है कि आपके घर से जब भी कोई सदस्य किस जरूरी काम से जाता है, आपको लगता है कि इस कार्य में आपको सफलता मिले, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसमें से दो दाने उनकी जेब में रख देने हैं भगवान गणेश का नाम लेकर। ऐसा करने से जिस भी कार्य के लिए जो व्यक्ति आपके घर से जाएगा उस कार्य में सफल होकर ही आएगा। उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे से आप लोगों को ये उपाय समझ आए होंगे। अगर कोई भी उपाय ढंग से आपको ना समझ आया हो तो नीचे कमेंट में अवश्य पूछ लेना, मैं आपको उसका उत्तर अवश्य दूंगी।